Idioms and phrases day third. Dear, आज idioms and phrases का यह तीसरा दिन है। अगर आपने इसके पहले की वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल पर नए नए हो, तो आपको बता दूं कि idioms and phrases की हम लोग सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं, जिसमें प्रत्येक दिन आपको पांच पांच idioms ऐसी यूनिक Technique, यानी ऐसा सीखो कि कभी ना भूलो वाली Technique से प्रत्येक idioms and phrases को मैं पवन आपके इस चैनल English Depo पर सिखाने का प्रयास करता हूं। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो। और अगर आपने पिछली वीडियोस को नहीं देखा है तो अपने इस English Depo चैनल पर विजिट करके आपको प्लेलिस्ट मिलेगी idioms and phrases के नाम से, वहां से देख सकते हो जिन जिन भी वीडियो को आपने मिस किया होगा। और बढ़ते हैं आज की पांच idioms की तरफ जिन्हें हमें सीखना है। जो आज हमारी पहले idiom है in the red, इसका अर्थ होता है आमदनी से ज्यादा खर्च। In debt, spending more than income. देखो, रेड का मतलब ही होता है खतरा। अगर कोई चीज खतरे में जा रही है तो इसका मतलब है कि वो कहीं ना कहीं हमारे लिए नुकसानदायक हो रही है। कोई इंसान जितना कमा रहा है उससे ज्यादा खर्च कर दे रहा है तो वो खतरा में जाएगा ना, रेड में जाएगा। रेड मतलब खतरा, खतरे में चला जाएगा, कर्ज में डूब जाएगा। खतरे में जाने का मतलब तो कर्ज में जाएगा, इन डेप्ट हो जाएगा, कर्ज में स्पेंडिंग मोर देन इनकम होगी अगर खतरे में जा रहा है तो। in the red का मतलब होता है spending more than income, in debt, आमदनी से ज्यादा खर्च। जो हमारी नेक्स्ट idiom है to see red. सी का मतलब देखना, रेड का मतलब लाल, लाल देखना। अच्छा, लाल देखने का क्या अर्थ होता है? मान लीजिए आप ट्रैक, रोड पे चल रहे हो, बहुत जल्दी में हो, फिर भी ट्रैफिक लाइट को तो आपकी जल्दी से कोई मतलब है नहीं, समय आने पर वो लाल जल ही जाएगी। अब आप तो जल्दी में हो लेकिन लाल बत्ती जल गई, आपने लाल ट्रैफिक, ट्रैफिक लाइट रेड देख लिया, सी रेड, आपने ट्रैफिक लाइट रेड देख लिया, आप क्या होगे? बहुत नाराज हो जाओगे ना। तो टू सी रेड का मतलब होता है बहुत तेज नाराज होना। ऐसे और समझ लो इसको, कोई इंसान है जिसका चेहरा अब आपको बिल्कुल लाल लाल दिखने लगा, इसका क्या अर्थ निकालोगे कि भैया ये बहुत तेज नाराज हो गया है। तो to see red का मतलब होता है तेज नाराज होना, to be very angry, to be furious.
कहानी को समझो, कहानी ये जो Technique है सेल्फ जनरेटेड है, इसको समझने का प्रयास करो और रिलेट करो वास्तविकता से। ये वास्तविकता है, ठीक है, इनको रिलेट करोगे आपको जरूर याद रहेंगी ये चीजें। आगे जो हमारी नेक्स्ट idiom है किंग ऑफ मेटल, यह तो समझाने की आवश्यकता ही नहीं है। मेटल मतलब धातु होता है, धातुओं का राजा कौन होता है? धातुओं का राजा सोना, गोल्ड। तो धातुओं का राजा गोल्ड, सोना, ये तो आपको याद रहेगी, पता रहेगी। आगे बढ़ते हैं, lend an ear. लेंड मतलब उधार लेना, एन ईयर मतलब कान। कान को उधार ले लो, यह कब कहा जाएगा my dear? जब आप किसी की बातों को गौर से नहीं सुन रहे होगे, आपके दोनों कान उस समय कहीं और लगे हुए हैं, तब वो इंसान गुस्से में आपसे कहेगा कि तुम्हारे दोनों कान तो कहीं और लगे हुए हैं, तो एक कान किसी से उधार ले लो जो कि हमारी बातों को गौर से सुन सके, अपनी बातों को गौर से सुनवाना चाहेगा, इसलिए आपको यह कहेगा कि एक कान उधार ले लो क्योंकि तुम्हारे दोनों कान तो कहीं और लगे हुए हैं। तो एक कान उधार लेने का मतलब है ध्यान से सुनना। एक कान उधार लेने का मतलब समझाना, क्यों कहेगा एक कान उधार ले लो? क्योंकि तुम्हारे दोनों कान तो कहीं और लगे हुए हैं, तो तुम जो एक कान उधार ले लो कम से कम वही सुनेगा हमारी बातों को, ध्यान से तो सुनेगा ना, तो ध्यान से सुनना, लिसन केयरफुली। आगे बढ़ते हैं, make a mint. Make a mint का मतलब क्या होता है? मेक मतलब बनाना, मिंट का मतलब समझो डियर, वैसे तो मिंट का मतलब पुदीना होता है ना, लेकिन मिंट का मतलब सिक्का भी होता है। मिंट का मतलब सिक्का भी होता है, सिक्का बनाना। अच्छा देखो, कोई इंसान अगर सिक्का बना रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है भैया? वो रुपया छाप रहा है ना, वो रुपया छाप रहा है, मतलब बहुत अधिक धन। ऐसा कब कहते हैं? कहते हैं अरे भैया अब इसका क्या, अब तो ये रुपया छापने लगा, पैसे छाप रहा है इसने, कोई बिजनेस बहुत अच्छा चल गया, पैसे छापने की मशीन लग गई समझो, पैसा छाप रहा है, तो पैसा छाप रहा है। Make a mint, mint मतलब सिक्का, सिक्का बनाना। अगर कोई सिक्का बना रहा है इसका मतलब भी क्या है कि वो पैसा छाप रहा है, और पैसा छापने का मतलब खूब धन कमाना, यानी make a very large amount of money. क्या कहते हैं? Make a very large amount of money, बहुत धन कमाना। तो डियर I hope कि मैंने आपको अपनी इस Technique से पांच idioms आज की सिखाने में आपको हमेशा याद रखने में मदद करी होगी।
अगर आपको लगता है कि ये चैनल आपके लिए वैल्यूएबल है तो एक बार फिर से कहूंगा कि अपने इस English Depo चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि यहां पे आप संपूर्ण इंग्लिश को वंडरफुल वे में सीखोगे। संपूर्ण इंग्लिश आपको ऐसे ही यूनिक Technique से सिखाई जाएगी कि आप कभी भी नहीं भूलोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।